ध्यान योग का वर्णन जरा, मृत्व, शुधा एवं पिपासा से रहित हूँ, मैं ही वासुदेव हूँ, मैं ही जगनात और ब्रह्मरूप हूँ, मैं ही समस्त प्राणियों के शरीर में इस्थित रहने वाला आत्मा और सर्व देविमुक्त परमात्मा हूँ, मैं ही शरीर धर्म से रहित, शर, समस्त प्रपंच, अक्षर, कुटस्त चेतना भूपता से अतीर, मन के साथ पांच इंद्रियों में मूल शक्ती रूप से इस्थित, मैं स्वयम, अतीं इंद्रिय, इंद्रियों से अग्रहाय होता हुआ द्रष्टा, शोता, व्यम घ्राता, ग मैं ही विढ़्यान, तथा ज्यान स्वरूप हूँ, मैं ही समस्त ज्यान का आश्ठय, बुद्धि रूप, गुहाय मेंस्थित, प्राणि मात्र का साक्षी, तटist द्रिष्टा, तथा सर्वग, और बुद्धि की अधिनता से मुक्त हूँ, मैं ही बुद्धि के धर्मों से मैं ही सरु स्वरूप, सरोगत मनस्वरूप और प्राणी मात्र के किसी भी प्रकार के बंधन से सरुथा विनिर्मुक्त तथा प्राणधर्म, भुभुक्षा एन पीपासा से विमुक्त हूं। जगत का साक्षी होते हुए भी मैं आवस्थाओं से रहित हूँ, मैं ही तुरी ब्रह्म और विधाता हूँ, मैं ही द्रिग रूप हूँ, मैं ही निर्गुण, मुक्त, बुध, शुद्ध, प्रबुध, अजर, सरोव्यापी, सत्यस्वरूप एवं शिव स्वरूप परमात्म इस प्रकार जो विद्वान इन परंपत परमेश्वर का ध्यान करते हैं वे निश्चे ही ईश्वर का सारूर के प्राप्त कर लेते हैं इसमें संदेह नहीं है हे सुर्वत शंकर आपसे ही इस ध्यान्योग की चर्चा मैंने की है जो व्यक्ति सदैव इस ध्यान्योग का पाठ चिंतन मनन करता है वो विश्ण लोग को प्राप्त करता है विश्ण सहष्य नाम श्री रुद्र ने पूछा हे प्रभो मनुशी किस मंत्र का जब करके इस अताहा संसार सागर से पार हो सकता है आप जब करने योग उस श्रेष्ट मंत्र को मुझे बताएं श्री हरी ने कहा हे रुद्र परम्रहम परमात्मा नित्य परमेश्व और भगवान विश्ण की सहष्ण नाम से स्तूति करने पर मनुशी भवसागर को पार कर सकता है हे विशब्धवज मैं उस पवित्र, श्रेष्ट तम अर जब करने योग विश्ण सहष्ण नाम को कहता हूँ वो समस्त पापा को विनश्ट करने वाला स्तोत्र है आप उसे सावधान हो कर सुने हे विशब्धवज मैंने सरुपाप विनशक, जगदीश्वर, देवाधी देव, विश्ण के इस सहष्ण नाम का जो कीर्दन किया है इसका पाठ करने से ब्राह्मन, विश्णुत, अर्थात विश्णु स्वरूप, शत्री विजय, वैशिधन तथासुक और शुद्र विश्ण की भक्ती प्राप करता है भगवान विश्ण का ध्यान एवं सूर्यार्चन निरूपन हरी ने कहा हे शंक्र चक्र और गदा को धरन करने वाले भगवान हरी, आपकोना, देव देविश्वर, शुद्ध रूप परमात्मविश्णु के ध्यान का वर्नन करें हरी ने कहा हे रुद्र संसार रुपी व्रिक्ष का विनाश करने वाले वे हरी ज्यान रूप, अनंत, सर्व व्याप्त, अजन्मा और अव्याय हैं वे अविनाशी, सर्वत्र गामी, नित्य, महान, अधुतिय ब्रह्म हैं संपूर्ण संसार के मूल कारण, तथ समस्त चराचर में गतिमान परमेश्वर हैं, वे समस्त प्राणियों के हिदय में निवास करने वाले, तथ सभी के इश्वर हैं, संपूर्ण जगत का अधार होते हुए भी वे स्वयम निराधार हैं, सभी कारणों के कारण हैं, संसारिक विश्यों की आसकती से परे उनकी स्थीति है वे निर्मुर्मुथ हैं मुक्त योगियों के धिय हैं वे स्थूल चरीर से रहित नेत्र, पाणी, पाद, पाईव, उपस्थादी समझ तैंद्रियों से विहीन हैं वे हरीमन, वेव अमन के धर्म संकल्प विकल्प आदि से रही थें वे बुद्धि से रही बुद्धी धर्म विवर्जित अहंकार से शूनिय चित्ट से अग्राहय पान अपान व्यानादी वायु से रही थें हरी ने कहा अब मैं सूरी की पूजा का पुनावणन करता हूँ जो प्राचीन काल में भूगरिशी को सुनाई गई थी ओंख खोलकाय नमा ये भगवान सूरीदेव का मूल मंत्र है जो साधक को भोग और मोक्ष प्रदान करता है अतव मंत्र से अंगन्यास करके साधक को सूरीदेव की पूजा करनी चाहिए सूरी काय मंत्र साधक के समस्त पापों को विनाश करने वाला है इसे अगनी प्राकार मंत्र भी कहते हैं भगवान सूरी को प्रसंद करने वाला मंत्र सूरी गायत्री मंत्र कहलाता है इस मंत्र जबके पश्चात साधक को सूरीयम गायत्री का सकली करन करना चाहिए साधक को पत्येक दिशा पदिशा में दिकपाल देवों के परणाम के लिए निवेदन करना चाहिए ओम धर्मात्मने नम्हा पूरु में ओम यमाय नम्हा दक्षिन में ओम दंडनायकाय नम्हा पश्चिम में ओम दैवताय नम्हा उत्तार में ओम शाम पिंगलाय नम्हा ईशान में ओम दीखशिताय नम्हा अगणिकोण में ओम वजर पाणे नम्हा नैरितिकोण में ओम anci구ाव वायुकोण में हेवरिश्डवज, साधा को चाहिए कि वो मंत्रों से पूरवादी दिशाओं से प्रारम करके इशानकोर तक चंद्रादी ग्रहों की भी पूजा करें तीन मंत्रों से सूरी देव को प्रणाम करके उन देव को अरग्यादी प्रदान करने के लिए आवाहित करना चाहिए मन्त से आवाहि इन अभीष्ट देव का मन्त से विसर्जन करे हे सहस्ट रश्मी भगवान आदित्य आपके लिए मेरा प्रणाम है हे क्रिपालू आप पुनह आग्वन के लिए सुप पूर्वक पधार है हरी ने कहा हे रुद्र मैं पुनह सूरी पूजा की विधी का वनन करूंगा जिसे मैंने पहले खुबेर से कहा था सूरी पूजा प्रारम करने के पूर्व एकागरिशित्त होकर पवित्र स्थान पर करने का युक्त अश्टिदल कमल बनाए तद नंतर सूरी देव का आवाहन करे तद पश्चात भूमी पर निर्मित कमल बनाए के मध्य में यंतर रूपी खकोलक भगवान सूरी की उनके परिकरों के साथ इस्थापना करे तथा उन्हें सनान कराए हेशिव इसके बाद साथक अगनी कोड में अभीष्ट देव के इस्थापना करे युषान कोड में सिर के स्थापना करके नहरित्ति कोड में शिखा का विन्यास करे वो कुन्ह एक आगर चित्त हूकर पूरू दिशा में उनके धर्म, वाय कोड में उनके नेत्र और पश्च पूर्य दिशा में उनके अस्त्र का विन्यास करें इसी प्रकार अश्टिदल कमल के इशान कोड में चंद्र, पूर्य दिशा में मंगल, अगनी कोड में बुद्ध, दक्षिन दिशा में ब्रहस्पति, नहरित्ति कोड में शुक्र, पश्चिम दिशा में शनी, वाई कोड में खेतु एवं उत्तर दिशा में राहु के पूजन का विधान है अता साधक को इन सभी ग्रहों की पूजा करके दिती कक्ष में साथ ही द्वादश सूरियों की पूजा भी करनी चाहिए भग, सूर्य, अर्यमा, मित्र, वरुण, सविता, धाता, विवस्वान, प्रश्टा, पूशा, इंद्र और विष्णु ये द्वादश सूरियों की पूजा करने के बाद पूरवादी दिशाओं में इंद्रादो देवों की अर्चना करें तथा जया, विजिया, जयन्ती ये वो अपराजिता शक्तियों की अर्शेश, वासुकी, आदि नागों की पूजा करें मृत्यूंजय मंत्र जब की महिमा सूर्थ जी ने कहा अब मैं मृत्यूंजय पूजा का वन्नन करूँगा जिसको गरूर ने कश्यप रिशी से कहा था वो साधक का उधार करने वाली पुणी प्रदायनी एवं सरुदेमय पूजा है ऐसा सभी का अभिमत है सूर्थ जी ने कहा मृत्यूंजय मंत्र ओन जून सह तीन अक्षनों वाला है पहले उंकार का उच्चारन करके जूंग उंग का उच्चारन करे तदिनंतर विसर्ग के साथ सह का उच्चारन करना चाहिए ये मंत्र, मृत्यू और दरिद्धता का मद्धन करने वाला है तथा शेव, विश्न, सूरि, आधी सभी देवों का कारण भूत है ओंग जुंग सह ये महामंत्र अमृतेश की नाम से कहा जाता है इस मंत्र का जब करने से प्राणी संपूर्ण पापों से छूप जाता है और मृत्यु रहीत हो जाता है और थात मृत्यु के समान होने वाले उसके कश्ट दूर हो जाते हैं इस मंत्र का सौबार जब करने से वेदा ध्यन जनित, पुनी फल तथा यगिकृत फल एवं तीरत इसनान दान पुनियादि का फल प्राप्त होता है तीनों संध्याओं में 108 बार इस मंत्र का जब करने से मनुश्य मृत्य को जीत लेता है कठिन से कठिन विगन बाधाओं को पार कर जाता है, शत्रों पर विजय प्राप्त कर लेता है भगवान मृत्यूंजय शुएत कमल के उपर बैटे हुए वरदहस्त तथा अभयमुद्रा धारन की रहते हैं तात पर ये कि उनके एक हाथ में अभयमुद्रा है और एक हाथ में वरदमुद्रा दोनों हाथों में अम्रित कलश है, इस रूप में अम्रितेश्वर का ज्यान करने के साथ ही अमृतेश्वर भगवान के वामान में रहने वाली अमृत भाशनी अमृता देवी का भी ध्यान करना चाहिए देवी के दाएं हाथ में कलश और बाएं हाथ में कमल सुशोबित रहता है हेशिव यदि एक मास तक अमरता देवी के साथ अमरतेश्वर भगवान का ज्यान करते हुई मानाव औरूंग जुंग सह इस मंत्र का तीनों संध्याओं में आठ हजार जब करे तो वो जरा, मृत्य तक्र महाव्यादियों से मुक्त हो जाता है और शत्रों पर विजय प्राप पाद्य, आचमन, स्नान, अर्ग, माला, अनुलेपन, दीप, वस्त्र, आभुशन, नैवेद्य, पान, आचमन, वीजन, पंखे से हवन करना, मुद्रा पदर्शन, मंत्र जप, ध्यान, दक्षिना, आहूति, इस्तूति, वाद्य, अर्गीत तथा नृत्य, नियास योग और प्रदक्षिना, साश्टांग प्रणति, मंत्र शय्या, वंदन आदि उप्चारों को निवेदित करके उनका विसरजन करना चाहिए, शडंग प्रकार का पूजन, जिसे परमेश परमात्मा ने अपने मुख से स्वयम कहा है, वो क्रम से बतलाया गया है, उसे जो जानता है, वही पूजक है, शडंग पूजा इस परकार है, साधक को प्रारंब में अर्गे प्रदान करने के लिए प्रयूक्त पात्र की पूजा करके, अस्त्र, अर्थात, फट मंत्र से हस्त ताडन, दाहिने हाथ के द्वारा, बाए हाथ पर धोनी करना चाहिए, उसके बाद कवच, हुम मंत से शोधन कर, अम्रित करन की क्रिया को पूर्ण करे, तत पस्चात, आधार शक्तियादी की पूजा, प्राणायाम, आसनों पवेशन, तथा देह शुद्धी करके, भगवन अम्रितेश का ध्यान करना चाहिए, तत नंतर, अपनी आत्मा को देव स्वरूप में स्व परपित करे, द्वार पर अवस्थित रहने वाले देवों का आवाहन और पूजन करने के लिए, पहले आधार शक्ति की पूजा करे, तत नंतर, देवता की पतिष्ठा करके, उनके परिवार का पूजन करना चाहिए, क्योंकि विद्ध्वानों ने बतलाया है, कि मुख्य की देव की रूप में पूजा करनी चाहिए, पूजा भूप्ति और मुक्ति प्रदान करने वाली है, दो स्थाκत और विद्वानों को इनकी शडगं पूजा करनी चाहिए, देवंडल की पूज़ा करने के पूर्व, मात्रिका, गंड़ देवता, नंदी, और गंगा की पूजा में अम्रतेश्वर भैरवाय नमह तथा ओम जुन हंसह सूर्याय नमह कहना चाहिए। इसी प्रकार प्रारंभ में प्रारंव मंत्र उंकार को जोड़कर नामुचार करते हुए अंत में नमह शब्द का प्रयोग करके शेव, क्रिष्ण, ब्रह्मा, गर्ण, चंडिका, सरस्वती और महालक्ष्मियादी की पूजा करनी चाहिए। सर्पों के विश हरने के उपाए तथा दुष्ट उपद्रवों को दूर करने के मन्द, प्रानेश्वरी विद्या, श्री सूत जी बोले, हे रिश्यू, अब मैं श्यू द्वारा पक्षिराज गरूर को सुनाये गए प्रानेश्वर महामंत्र का वर्णन करता हूँ, किन्त स्थानों में इस्थित सर्प के द्वारा काट लेने पर यदि उस दांत लगे स्थान पर तीमें प्रच्छने रेखाया बन जाती हैं तो प्रानी जीवित नहीं रहता है, शक्ष्टी तिति में कर्क और मेश राशी में आने वाले नक्षत्रों तथा मूल, अश्लेशा, मग आजी क्रूर नक्षत्रों में सर्पदंश होने से प्रानी का जीवन समाप्थ हो जाता है, तता कांख, कटी, गला, संदिस्थान, मस्तक या कनपटी के अस्थिवाग और उदरादी में काटने पर प्रानी जीवित नहीं रहता है, तो उसे काल का ही दूद समझना चाहिए, ह उनके पथम भाग के पूर अर्धियाम का भूग सूरी करता है, उस दिवाकर भूग के पश्चात गर्नक्रम में जो ग्रह आते हैं, उन ग्रहों के द्वारा यथा क्रम शेश यामों का भूग होता है, इस काल गती में पत्य एक दिन छे परिवर्तनों के साथ अन्य शेश ग पद्मनाग गुरू, महापद्मनाग शुक्र, शंकनाग शनी और कुलिकनाग राहु को स्विकार किया, रात या दिन में भस्पती का भूग का लाने पर सर्प देवों का भी अंत करने वाला हो जाता है, अता इस काल में सर्प द्वारा काटा गया प्राणी बच नहीं सकता दिन में शनी गह की वेला के आने पर राहु अशुक धर्म से संयुक्त रहता है, अता वो अपने यामार्द भूग और संदिकाल के अवस्थिति में काल अर्थाद यमराज की गती के समान गतिमान रहता है, रात्रिय और दिन का मान लगभग 30-30 गटी का होता है, इस मान के अनुसार, निर्मित कालचक्र में चंद्रमा, प्रतिपदा तृति को पादांगुष्ट, दूतिया को पैर से उपर, तृतिया को गुल्प, चतूति को जानु, पंचमी को लिंग, शष्टी को नाभी, सब्तमी को हिदय, अश्टमी को उस्तन, नवमी को कंट, दश्मी को न शिनांग में तथा इस्तरी के वामभाग में चंद्र के स्थिती होती है, चंद्र के स्थिती जिस अंग में होती है, उस अंग में सर्प के डसने पर प्राणी जीवित बच सकता है, यद्यापी सर्पदंश से शरीर में उत्पन हुई मूर्चा, शीगर समाप्त होने वाली नहीं है फिर भी शरीर मर्दन से वो दूर हो सकती है इस फटिक के समान निर्मल ओंग हंसह नामक बीजमंत्र साधक का परम्मंत्र है विश्रूपी पाप को नश्ट करने में समर्थिस बीजमंत्र का प्रयोग सर्प्रदैंश से मूर्शित प्राणी पर करना चाहिए इसके चा गोर्ण ने तीनों लोकों की रक्षा के लिए ओम-कुरु-कुले-स्वाहा इस महमंत्र को आत्मसाथ किया था अधास सर्प इवम सरपिर्णियों के विश्च को शांत करने के लिए इच्चुप व्यक्ति को मुख में ओम-कुरु-दोनों गूलफा में-कुले तथा दोनों पैरों में स्वाह मंत्र का नियास करना चाहिए जिस घर में उप्युक्त मंत्र भले परकार से लिखा रहता है सर्प उस घर छोड़ कर चले जाते हैं जो मनुश्य एक हजार बार इस मंत्र के जब से अभिमंत्रित सूत्र को कान पर धारन करता है उसको सर्प भय नहीं रहता जिस घर में इस मंत्र से अभिमंत्रित शरकराखंड फैक दिये जाते हैं उस घर को भी सर्प छोड़ देते हैं देवताह और सुरों ने इस मंत्र का साथ लाग जब करके सिद्धी प्राप्त की थी इसी प्रकार एक अश्टिदल प्रद्म का रिखांकन कर उसके प्रत्यक दल पर इस ओम सुवर्ण रेखे कुपकुट विग्रह रूपिनी स्वाहा मंत्र के दोदोवर्ण लिखे तथा ओम पक्षी स्वा इस मंत्र के द्वारा अंगुष्ट भात से लेकर कनिष्टा परियन कर्ण्यास तथा मुक्ष लिंग और पैरों में अंगिन्यास करें तो विश्दह नाग ऐसे मनुष्ट की छाया को स्वप्र में भी नहीं लाग सकता जो मनुष्य इस मंत्र का एक लाग जब करके सिद्ध युश्द कर लेता है वो अपने द्रिष्ट मात्र से व्याषित व्यक्ति के शरीर में व्याप तो विश्द को नश्ट कर देता हैं ऑंःींं भी रुंडाय स्वाहा इस मंत्र का जब सर्पदेंशित व्यक्ति के कान में करने पर विश्दा प्रभाव शीन हो जाता है यह द अहवर्ण का इस्थापन कर ओम हंसह बीजमंत्र के सहित न्यास करके साधक इस बीजमंत्र का ध्यान पूजन अजब करे तो उस सर्प विश को दूर कर सकता है। मैं स्वयम गरूर हूँ कि ध्यान करके साधक को विश्यमन का कारी करना चाहिए। हंग बीज मंत्र का शरीर में विन्यास विशादी का हरन करने वाला कहा गया है वाम हात में हंसह मंत्र का नियास करके जो साधक इस मंत्र का ध्यान पूजन अजब करता है उस सर्प विश्च को दूर करने में समर्थ होता है क्योंकि ये मंत्र विजदर नागों के नासी का भाग और मुह की श्वास नलिका को भी रोकने में पून समर्थ है ये मंत्र शरीर की तवचा मांस आदी में व्याप्त सर्प विश्कों भी विनश्ट कर देता है सर्प दंश से मूर्षित प्राणी के शरीर में ओम हंसह मंत्र का नियास करके भगवान नीलकंठ आदी देवों को विध्यान करना चाहिए ऐसा करने से ये मंत्र अपनी वायुशक्त के द्वारा उस संपून विश्का हरन कर लेता है पत्यंगिरा की जड़ को चावल के जल के साथ पीस कर पीने से विश्का प्रभाव दूर हो जाता है पुनरनवा, प्रियंग, ब्रहमी, श्वेद, ब्रहती, कुश्मांड, अप्राजिता की जड़, गेरु तथा कमल गट्टे के फल को जल में पीस कर ग्रित के साथ लेब तयार करना चाहिए इस प्रकार बना हुआ लेब शरीर में लगाने से विश्को शान्त कर देता है सर्प के काटने पर जो मनुश्य, उष्ण, गरम घ्रत का पान कर लेता है उसके शरीर में विश्का आधिक पभाव नहीं बढ़ता सर्प दंश होने पर शिरीश नामक विश्क के पंचांग, पत्र, पुश्प, खल, मूल, वमचाल के सहीद गाजर के बीजों को पीस कर सरवांग में लेब करने से अध्वा पीने से भी विश्का पभाव समाप्त हो जाता है ओम, रीम, बीजमंत, गोनस, गोहवन आधि विश्यले सरपों के विश्को बूर करने में समर्थ है इस मंत्र के साथ अह का प्रयोग कर अर्थात ओम, रीम, अह का उचारण करते हुए फिर्दय, ललाड आधि में विन्यास करके उसका ध्यान करने मात्त से ही सरपादी का इसी ने पुनह कहा, रिश्यो, अब मैं आप सभी को शिव के द्वारा कतित अत्यंत गोपनी मंत्रों को बताऊंगा, जिन से अभी मंत्र पाश, धनुष, चक्र, मुदर, शूल और पट्टिश नामक आयुदों को धारन करके राजा शत्रों पर भी विजय प्राप्त कर ले ओंकार उभम बीज है, रिंगकार विश्म बीज है, और रिंगकार शिव बीज है, चीशूल के तीनों शीर्षक पर रिंग लिख कर क्रमानुसार नियास करें, मंत्र ओम हीम है, सादक हात में शूल ग्रहण करें, तक पाश्चाथ उसको आकाश में घुमाए, जिसे देखते ही दुष्ट ग्रह और सर्प नश्ट हो जाते हैं साधक दूम्रवंड के धनुष को हाथ में लेकर आकाश की और भुजा उठाकर इस मंत्र का चिंतन करें ऐसा करने से दुष्ट विशाले सर्प कुछ सित्ग्रह विनाशकारी मेग और राच्छास नश्ट होते हैं ये मंत्र तो त्रिलोग के रक्षा करने में समर्थ है मित्रिलोग के विशय में तो कहना ही क्या है ओम जूम सूम हूम फट ये दूसरा मंत्र है साधक खेर के आठ लकडियों को इसी मंत्र से अभिमंत्रित क उन्हें आठ दिशाओं में गार दे तो उस किलांकित शेत्र में वज्रपात विद्ध निपात तता इसकी गरजना का उपद्रव नहीं होता गरूर द्यारा कहे गए इस मंत्र से आठ कीलों को 21 बार अभिमंत्रित कर रात्रि के समय अपने अभीष्ट शेत्र की चारों ऐसा कहे कर साधक तरजनी अंगली के द्वारा अनारपुष्प के सब्दिश कांतिमान एक पिंड का निर्मान करे उस पिंड के पदरशर मात से ही दुष्ट जन, मेग, विद्यूत, विश, राक्षस, भूत और डाकिनी आजी दसों दिशाओं को छोड़ कर भाग जाते हैं ओम भीम गरशाय नमा, ओम भीम इस्तम्मनारी चक्राय नमा, ओम एम बहम्ये त्रैलोग के दामराय नमा, इस मंत्र संग्रह को बहरवपिंड कहा जाता है, ये बहरवपिंड, विश तथा पाप ग्रहों के कुप्रभाव को समाप्त करने में समर्थ है, ये साधक के कारिशिय विनाश्ट हो जाते हैं ओं कि नमः इस मनत्र से बाएं हात्मения पाष्ट का इस्मर्ण करें जिस से विश्टता भूतादी का विनाश होता है इसे प्रकार ओं ह्राम नमः इस मनत्र के उच्चारण से उपद्रवकारी मेग और पापअगरों के प्रभावर नष्ड हो क्रितांत यम्राज का ध्यान करके साधक छेदक अस्त्र भाले से शत्र संभू का विनाश करे ओंग्शर नमह इस मंत्र उचार के साथ कालभरव का ध्यान करके मनुश्य पाप ग्रह भूत विश्ट के प्रभाव का शमन कर सकता है ओम लसद दुजुवाक्ष स्वाह इस मंत्र का ध्यान करके मनुश्य खेती वाड़ी में विग्ण डालने वाले ग्रह भूत विश्ट और पक्ष्यों का निवारन कर सकता है ओम शुआ नमह इस मंत्र को रत वर्ण की शाही से नगारे पर लिखकर उसे बजाना चाहिए उसके शब्दों को सुनकर पाप ग्रह आदि सभी उपद्रों कारिता को भैवीत होते हैं